Hi guys, this is Sharma और आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे merge statement in SQL server. Merge statement, इसके अंदर दो टेबल होती हैं जिसमें हम एक source table और target table, इन दोनों टेबल के डेटा को सिमिलर बनाने के लिए अगर कोई डेटा में डिफरेंस है और दोनों टेबल को सिमिलर करना है, यानी सिमिलर कंटेंट करना है, तो हम merge statement का यूज कर सकते हैं। कंडीशन के बेस पर target table के अंदर डेटा को इंसर्ट कर सकते हैं या अपडेट कर सकते हैं या डिलीट कर सकते हैं। merge statement का यूज कहाँ होता है और क्यों होता है, इसके तीन सिनेरियो हैं। अगर आपके पास दो टेबल है, source table और target table, और दोनों का डेटा आपको सिंक्रोनाइज करना है, यानी कि दोनों का डेटा आपको सिमिलर करना है, तो उसके लिए पहला केस है अगर कुछ आपके source table के अंदर कुछ डेटा आपका न्यू ऐड हुआ है तो उस केस में आप मर्ज के थ्रू आपका वो न्यू न्यूली जो एडिट डेटा है वो आप target table में एंटर कर सकते हैं। सेकंड आपका है अगर कुछ रिकॉर्ड्स या कुछ डेटा target table में है और जो कि source table में नहीं है, तो उस डेटा को आप target table से डिलीट कर सकते हो। थर्ड सिनेरियो है कि आपका source table के अंदर यानी कि आपका एक प्राइमरी की होगा और बाकी आपके नॉन की कॉलम जो होते हैं उसमें कोई चेंज हुआ है और वो चेंज आपका यानी target table में आपका रिफ्लेक्टेड नहीं है, तो उस केस में भी आप source table से आप target table के कंटेंट को अपडेट कर सकते हैं कंडीशन के बेस। अब इन केसेस को, इन सिनेरियो को हम डायग्राम से समझ सकते हैं। तो जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास दो टेबल है, source table and target table. Left में हमारी source table, राइट में target table. Source table के अंदर एक हमारा रिकॉर्ड 104, आप देख सकते हैं ये रिकॉर्ड हमारा target table में एग्जिस्ट नहीं करता, तो उस केस में हम merge statement के साथ में दोनों टेबल को हम सिंक्रोनाइज कर सकते हैं, यानी दोनों का डेटा हम सिमिलर कर सकते हैं। तो merge statement के बाद आपका जो 104 जो कि आपका target table में नहीं है वो यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं थर्ड टेबल हमारा रिजल्ट है। सेकंड केस में डिलीट, जैसे कि आप देख सकते हैं target table में आपका एक आईडी ऐसी है 106 कीबोर्ड, यानी कि ये डेटा हमारा source table में आपका एग्जिस्ट नहीं करता है, तो हम merge statement के थ्रू आपका target table से इस रिकॉर्ड को डिलीट कर सकते हैं। आप थर्ड टेबल को जैसे देख सकते हैं आपका रिजल्ट है, रिजल्ट में आप देख सकते हैं आपका 101, 102, 103 एंड 104, यानी कि 106 आपका डिलीट हो जाएगा target table से। थर्ड सिनेरियो अपडेटिंग, आप source table में सपोज जैसे कि आप देखते हैं आपका 103 CPU, इसका वैल्यू सपोज 250 है, लेकिन target table में अभी तक इसका वैल्यू 150 है। तो जहाँ जहाँ आपका जो भी कंटेंट आपके चेंज हुए हैं, आपका ये जो आपका नॉन की कॉलम कहलाते हैं, जैसे कि आपका प्रोडक्ट नेम और प्रोडक्ट प्राइस, तो जहाँ भी जो चेंज हुआ है उस चेंज को हम रिफ्लेक्ट कर सकते हैं target table के अंदर। जैसे कि यहाँ आपका source के अंदर 250 हो गया है, लेकिन यहाँ पर 150 है। आफ्टर merge statement यहाँ पर आप देख सकते हैं जो रिजल्ट होगा हमारा 103 CPU आपका 250 हो जाएगा target table के अंदर। और आप सिंटेक्स चेक करते हैं, सिंटेक्स, सिंटेक्स में आप देख सकते हैं मर्ज इनटू कीवर्ड है, then target table, यानी कि जिस टेबल के अंदर आपको मर्ज करना है target table, और फ्रॉम यूजिंग source table, किस टेबल से आपको target table को सिंक्रोनाइज करना है। Then on list of condition, यहाँ आप कंडीशन मेंशन कर सकते हैं। Then आपका when match then, अगर डेटा मैच हो रहा है then यानी कि प्राइमरी की मैच हो रही है, तो उस केस में आपका की के बेस पर डेटा को अपडेट करेगा, नॉन की कॉलम्स को अपडेट करेगा। नेक्स्ट आपका व्हेन नॉट मैच देन, यानी कि अगर डेटा आपका target table में नहीं है और source table में है तो source table से आपका target table में डेटा को इंसर्ट कर देगा। इसके बाद आपका डिलीट होता है उस केस में, यानी कि आपका target table में आपका डेटा है, source table में नहीं है, तो डेटा आप वहाँ से डिलीट हो जाए। और अब merge statement का प्रैक्टिकल देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास दो टेबल है, चेक करते हैं आपका product source and product target, दोनों टेबल चेक करते हैं डेटा। तो आप देखेंगे दोनों टेबल के अंदर हमारे PID, product ID, product name and product price, ये कॉलम्स हैं। और आपका पहली टेबल हमारी source table, दूसरी हमारी target table. तो आप देख सकते हैं source table के अंदर आपका 104 ये आईडी, ये डेटा आपका target table में एग्जिस्ट नहीं करता है। तो हमें दोनों टेबल को सिंक्रोनाइज करना है, डेटा को सिमिलर बनाना है, इसलिए हम चाहते हैं यहाँ पर 104 आपका target table में इंसर्ट हो जाए। तो उसके लिए सबसे पहले merge statement यूज करते हैं, merge into then target table name product target, और इसका नाम देते हैं TRG alias, then using source table name S R C source table, then condition on T R G dot P I D equal to dot P I D. ये हमारी कंडीशन हो गई, यानी कि इस की के ऊपर, ये की हमारा दोनों टेबल में कॉमन है, इस की के ऊपर हमारा इंसर्ट, अपडेट और डिलीट होगा। सबसे पहले हम इंसर्ट देखते हैं, then when not matched by target, यानी कि अगर आपका target table में कोई डेटा मैच नहीं हो रहा है, सो then insert, insert किस, insert means target table में इंसर्ट करना है। तो जो हमारे target table है यानी कि उसका एलियास है हमारा टीआरजी। सबसे पहले हम उन कॉलम की लिस्ट लेंगे जो कॉलम हमारे target table में है। Insert PID, then product name, then P price, then values, values, values from आपका source table. तो उसके लिए यहाँ पर जो हम वैल्यू लेंगे हम एलियास के साथ में लेंगे, S R C dot P I D comma S R C comma dot P name, फिर comma S R C dot then P price और सेमीकोलन। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारी पहली कंडीशन है, अगर डेटा मैच नहीं करता source table और target table का, तो source table से वो डेटा टारगेट में हमारा कॉपी हो जाए। सो, हम इसको रन करते हैं merge statement को। आप देख सकते हैं आपका जो रिजल्ट आया वन रो अफेक्टेड। अब दोनों टेबल को चेक करते हैं तो आप देखिएगा आपका जो सेकंड टेबल है यानी कि 104 आपका target table में भी आपको एंट्री हो गई। और अब नेक्स्ट अपडेट चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं source table के अंदर हमारा जैसा प्रोडक्ट नेम है माउस सेकंड, लेकिन यहाँ पर अभी तक आपका माउस है। और इसी तरह से आपका सीपीयू की वैल्यू 450 है और टारगेट में अभी स्टिल आपकी 250 है। तो हमें यानी कि अपडेट के थ्रू डेटा को सिंक्रोनाइज करना है, तो उसके लिए आप मर्ज के अंदर एक और स्टेटमेंट ऐड कर सकते हैं, when matched then update सेट, किस किस कॉलम को आपको अपडेट करना है, यहाँ आप कॉलम को आप डिफाइन कर सकते हैं। जैसे कि suppose T R G dot P name equal to from source table, यानी कि S R C dot P name, then second column T R G dot P price equal to S R C dot P price. It means इस केस में यहाँ पर हम source से target के अंदर हम डेटा को अपडेट कर रहे हैं, किसके बेस पर, आपका आईडी के बेस पर। सो, हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं, 4 रो अफेक्टेड, डेटा चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं आपका जो target table है, यानी कि आपका जो नीचे वाली table है, सेकंड table है, यहाँ पर माउस सेकंड था, माउस सेकंड हो गया, प्राइस सेम था, पैट का आपका प्राइस सेम है, लेकिन सीपीयू का वैल्यू आपका यहाँ आपका 250 था, यहाँ पर 450 हो गया। नेक्स्ट हम डिलीट देखते हैं। अगर डेटा जैसे आपका देखते हैं यहाँ पर 106, नेक्स्ट हम डिलीट देखते हैं तो 106 ये आपका source में नहीं है, तो मर्ज के थ्रू हम इस डेटा को डिलीट कर सकते हैं target table से। So when, when not matched by target, और यहाँ पर हो जाएगा आपका source। अगर source के अंदर वो डेटा नहीं है then delete, semicolon, make sure आपका जो एंड में है आपका सेमीकोलन होना चाहिए। अब मैं पूरी स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करता हूँ एक साथ, तो आप देख सकते हैं डेटा चेक करते हैं तो आप देखेंगे वहां पर जो 106 हमारा target table में था वो वहां से डिलीट हो गया और बाकी आपका इंसर्ट और अपडेट ऑलरेडी हो चुका है। तो इस तरह से आप merge statement को आप यूज कर सकते हैं। So guys, this was all about the merge statement in the SQL Server. Thanks for watching the video.